नमस्कार प्यारे बच्चों और आदरणीय अभिभावकगण, आज फिर मैं उपस्थित हूँ इन एपिसोड्स की श्रृंखला में। जैसे कि मैं पहले भी आपसे वादा कर चुका था कि हम लोग जल्दी लौटेंगे इस काउंसलिंग के सेशन को फिर कंटिन्यू करते हुए। आज मेरे साथ हमारे head counsellor mister Shobhit Patel साथ में हैं, सीनियर फैकल्टी जूलॉजी। और जैसा कि इससे पहले हम लोगों ने काफ़ी सारा डेटा आपको एनालिसिस करके बताया, आज उसी श्रृंखला में हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो आज शोभित सर किस बात पे चर्चा हम करने वाले हैं?
सर एक्चुअली बच्चों का रिजल्ट आ चुका है, रैंक पता लग चुकी है। अब सबसे ज़्यादा क्वेरी बच्चों के मन में यह है कि पहला तो ये क्वेश्चन आ रहा है सर, कई बच्चों के क्वेश्चन आ रहे हैं कि मेरे इतने मार्क्स हैं, मुझे कोई कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
और दूसरी बात यह है कि अगर कॉलेज मिलेगा तो कौन सा कॉलेज मिलेगा, या कई बच्चे ऐसे हैं जिनमें क्यूरियोसिटी है कि aiims में उनको aiims ही लेना है तो कौन सा aiims उस मार्क्स पे मिल सकता है। तो अपन इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं कि कितने मार्क्स पे कौन सा कॉलेज मिलेगा, कौन सा aiims मिलेगा, या इस साल सेलेक्ट मतलब कॉलेज कोई मिलेगा भी या नहीं मिलेगा।
तो मतलब आपने खूब सारा होमवर्क किया है बच्चों के लिए और ये होमवर्क हम लोग <laughs> लेकर के आ रहे हैं।
जी जी जी
तो प्यारे बच्चों आपके सामने प्रस्तुत है NEET 2022 की श्रृंखला में expected cut off for AIIMS and other institutions state wise, है ना, यानी कि अलग अलग स्टेट में जनरल कैटेगरी और अलग अलग कैटेगरी जैसे S C, S T, O B C, इन सब के बारे में हम प्यारे बच्चों चर्चा करने वाले हैं। और मेरे ख्याल से सर आपने इसमें शायद, मुझे लगता है जैसा आपका होमवर्क रहा होगा, आपने इसमें ऑल इंडिया कोटा भी इंक्लूड किया होगा और आपने इसमें स्टेट कोटा भी इंक्लूड किया होगा।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल बिल्कुल
तो चलिए प्यारे बच्चों चलते हैं, देखते हैं इस जादूगरी को, इस गणित के झोल को, यानी कि इस पूरे के पूरे इस एनालिसिस को, इस पूरी की पूरी स्टैटिस्टिक्स को। तो आइए सर शुरू करते हैं आज के सेशन।
जी सर, बिल्कुल सर।
तो प्यारे बच्चों तैयार हो जाइए।
तो सबसे पहले सर यूपी,
यूपी की बात कर रहे हैं सबसे पहले, NEET 2021 Uttar Pradesh all India quota 15%। जरा ध्यान से देखते हैं क्या है आपका एनालिसिस। 2021 की बात कर रहे हैं,
जी 2021 की सर, इसके बेसिस पे बच्चों को ये आइडिया लग जाएगा कि इस साल क्लोजिंग रैंक कितनी जा सकती है। मीन्स यहाँ पर जो मार्क्स दिए हैं, जो रैंक दी हुई है सर, इस बार क्लोजिंग रैंक और मार्क्स जो है थोड़े से कम गए हैं। 8 से 10 नंबर का फर्क पड़ा है इस बार कि 8 से 8 टू 10 मार्क्स जो है कम पे भी इस बार कॉलेज मिलेगा। और दूसरी बात यह है कि रैंक में भी काफ़ी इजाफा हुआ है, क्योंकि जैसे गौर सीट्स बढ़ी हैं, कॉलेजेस बढ़े हैं, तो रैंक में भी काफ़ी इजाफा हुआ है कि रैंक जो है यहाँ पर अगर आपको 13,169 जैसे दिख रही है तो इस बार आप मान सकते हैं कि 14,000 के आसपास आपको कॉलेज मिल जाएगा। तो इस हिसाब से आपको पूरा आइडिया लग जाएगा बच्चों, पूरा आइडिया लग जाएगा इनको कि कौन सा कॉलेज मिल सकता है या हमें।
मतलब आप ये कह रहे हैं कम रैंक पे भी कॉलेज मिल जाएगा बेसिकली।
जी जी जी, थोड़ा बहुत वेरिएशन है सर इस बार, जो 8 टू 10 मार्क्स की अपन बात कर रहे हैं तो 8 टू 10 मार्क्स कम गई है इस बार कट ऑफ और जाएगी
मतलब मेरे कम से मतलब कहने का ये था कि अगर मान लो पहले जो चीज़ तेरह हज़ार में मिल रही थी और वो चौदह हज़ार में मिलने की संभावना है, रैंक बढ़ जाएगी।
जी, रैंक बढ़ जाएगी। जी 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 बिल्कुल, ज़्यादा रैंक पर।
वही मेरे कहने का मतलब उसी तरह से कि भाई रैंक ज़्यादा रैंक पर भी संभावना है मिलने की।
जी जी, तो इससे बच्चों को आइडिया लग जाएगा कि अगर इसके आसपास रैंक है इनकी, थोड़ी बहुत ज़्यादा भी है तब भी इनको कॉलेज मिलने की पॉसिबिलिटी है।
बहुत बढ़िया साहब।
तो ये ऑल इंडिया कोटा की बात है सर, यूपी में ऑल इंडिया कोटा में।
जनरल में 616 पे जो 13,169 के आसपास रैंक थी उस पर कॉलेज मिला था। तो इसके अकॉर्डिंगली आप देख सकते हैं कि अगर आपकी रैंक इसके आसपास है, थोड़ी बहुत ज़्यादा है तब भी चलेगा, 14,000 के आसपास तक कॉलेज मिलने की आपको पॉसिबिलिटी है।
बाईस की बात कर रहे हैं आप, इक्कीस में तो ये डेटा था, लेकिन बाईस में आपका अंदाजा ये कहता है कि अगर ये चौदह हज़ार भी होगा तो भी आपका काम प्यारे बच्चों होने वाला है।
जी 22 में, जी जी 21 में ये डेटा था बिल्कुल। जी जी
एससी में 525 और एसटी में 505, ये ऑल इंडिया कोटा की बात कर रहे हैं।
पाँच, जी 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 जी।
ठीक है सर, चलते हैं आगे सर। और
स्टे, स्टेट कोटा पे आते हैं सर। यहाँ पर यूपी का स्टेट कोटा जो है, तो यहाँ पर जो है अनरिजर्व कैटेगरी में 607 पे लास्ट गया था, जो कि 16,646 रैंक थी।
प्यारे बच्चों आपको रैंक के बारे में प्रॉपर बताया जा रहा है, रैंक भी देख सकते हैं, मार्क्स भी देख सकते हैं, दोनों को हम क्या कर सकते हैं, टैली कर सकते हैं। और शायद सर ये पीडीएफ में भी आप डिस्क्रिप्शन देंगे जरूर, सारी इन्फॉर्मेशन आपको पीडीएफ में भी प्यारे बच्चों शेयर की जाएगी, कहीं भटकने की जरूरत नहीं, कहीं जाने की जरूरत नहीं है, सीधे सीधे इसी चैनल को फॉलो करें और इस पर अपने सारे डाउट्स क्लियर करें।
जी जी बिल्कुल सर, बिल्कुल अपन पीडीएफ में देंगे बच्चे।
605 आपने बताया दूसरे कैटेगरी में, और 606, 16,994, 17,483, ये वो रैंक का डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पे दे रहे हैं।
जी जी तो बच्चे इसके अकॉर्डिंग देख सकते हैं सर कि जैसे 16,646 पे मिली थी तो अराउंड 18,000 के आसपास इस बार भी मिलने की पॉसिबिलिटी है। अगर आपकी 18,000 के आसपास भी रैंक है तो आपको यहाँ पर जो अनरिजर्व कैटेगरी है स्टेट कोटा से आपको सीट मिल सकती है। उसी के अकॉर्डिंग आप सारी कैटेगरी का देख सकते हैं। इसके बाद सर हम आते हैं पंजाब पे, 15% ऑल इंडिया कोटा पे पंजाब के जो मार्क्स हैं और जो रैंक है वो आप लोगों के सामने।
629 मार्क्स और 8876 rank, S C five four four, S T five one four और ये तिरपन हज़ार दो सौ तैंतालीस और ये चौहत्तर हज़ार आठ सौ सत्तानवे।
इसके बाद सर इसी पंजाब के लिए अपन बात कर लेते हैं यहाँ पर स्टेट कोटा की। तो स्टेट कोटा में ये जो है डेटा रहा था लास्ट ईयर का, और इसके अकॉर्डिंगली आप जो है प्रेजेंट 2022 जो है उसका आप एनालिसिस मतलब आइडिया एक लगा सकते हैं कि आपको सीट मिलेगी या नहीं मिलेगी।
मतलब इसमें five one eighty one general category पे दो उनतीस हज़ार सात सौ छिहत्तर यानी कि twenty nine thousand seven seven six rank पे अपना काम यहाँ पे हो गया था।
जी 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 तो इस बार सर अपन मान सकते हैं कि इसमें 33,000 के आसपास जो है बच्चों को कॉलेज मिलने की पॉसिबिलिटी है।
ओके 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 है।
फिर इसके बाद अदर स्टेट में सर झारखंड की बात करते हैं, ऑल इंडिया कोटा झारखंड का ये रहा था सर, झारखंड की कट ऑफ ये रही थी ऑल इंडिया कोटा के लिए अगर बात करें तो। अगर कोई बच्चे ऑल इंडिया से कॉलेज लेना चाहते हैं किसी दूसरी स्टेट में तो उसके लिए, उनके लिए ये जो है रैंक प्रिडिक्टर, ये ऑल इंडिया वाला जो है हेल्पफुल है कि भाई कौन सा कॉलेज उनको मिल सकता है किस रैंक पे। और स्टेट की अगर बात करें तो स्टेट का एनालिसिस ये रहा आपके सामने।
झारखंड के लिए प्यारे बच्चों नोट करें 602 पर और अट्ठारह हज़ार छः सौ सतासी रैंक। और जैसा सर ने बताया कि एक से दो हज़ार का वेरिएशन यहाँ पे आ सकता है, आ, प्लस कर सकते हैं आप, और उनको भी ये वाले कॉलेजेस या ये वाली रैंक पे उनका काम चल सकता है।
जी बिल्कुल।
और बहुत सारी कैटेगरी सर ने बताई है यहाँ पे, है ना, E W S, B C first, B C two, S C, S T and all. चलिए सर आगे बढ़ते हैं, बहुत शानदार।
और सर अभी हम इनको रैंक बता रहे हैं केवल कि कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा। अब आपको कौन सा कॉलेज किस रैंक पे मिलने वाला है वो भी अपन आगे बच्चों को बताने वाले हैं इसी एपिसोड में।
तो प्यारे बच्चों जुड़े रहिए, पूरा वीडियो लास्ट तक देखें क्योंकि पूरा वीडियो लास्ट तक देखना इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आपको साथ ही साथ अब कॉलेज भी बताया जाएगा। और सुना है सर आप aiims के बारे में भी जानकारी लेकर के आए हैं।
जी जी बिल्कुल, aiims में सर बच्चों को बड़ी इच्छा है, कुछ बच्चों की बड़े क्वेश्चन आ रहे हैं कि कौन सा aiims मिल सकता है, उनको aiims ही चाहिए। तो हमने aiims के लिए भी पूरा डेटा निकाला है, लास्ट ईयर का भी निकाला है और इस साल कितने मार्क्स के ऊपर उनको वो aiims श्योर शॉट मिल जाएगा इसका भी एनालिसिस करके बच्चों को पूरा अपन ने बताया हुआ है इसी वीडियो में आगे।
और प्यारे बच्चों मैं आपको बता दूं, इसके अलावा जो एफ एम सी है और जो भी अदर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, आ, उसके लिए डॉक्टर साहब से मेरी बात हुई है, वो कह रहे थे कि मैं अभी अगला एपिसोड उसी के ऊपर लाने वाला हूँ, तो आप उसके लिए भी बेफिक्र रहिए और हमारे साथ जुड़ रहिए। चलिए सर बढ़ते हैं आगे।
सर यहाँ पर दिल्ली की कट ऑफ जो है ऑल इंडिया में, अगर दिल्ली की बात करें तो ये रहा था सर ऑल इंडिया कैटेगरी में जो 15% कोटा है ऑल इंडिया का, ये सिक्स सिक्स
665 मार्क्स पर जनरल कैटेगरी और एक हज़ार सात सौ इकहत्तर यानी कि one thousand seven hundred seventy one rank
जी सर। एससी का 596 और यह 546 में 21,000 तक एससी में मिल गई थी और 51,000 के आसपास जो है ऑल इंडिया में एसटी कैटेगरी में मिल गई थी। और अगर यहाँ पर देखें सर इसका जो है दिल्ली का 15% कोटा जो है यहाँ पर 15% कोटा, उसके आगे अगर बात करें यहाँ पर कट ऑफ में तो यहाँ पर 571 मार्क्स जो 682 पे 571, ये सर दिल्ली यूनिवर्सिटी का है सर, ये डीयू का है।
rank
तो अपन आईपीयू और डीयू दोनों को सेपरेट किया है, जो आईपीयू के अंडर कॉलेज आते हैं और जो डीयू के अंडर आते हैं।
DU का है,
ये डीयू जो दिल्ली यूनिवर्सिटी है उसका कट ऑफ था ऑल इंडिया का। और जी सर, अब इसके बाद स्टेट के भी अपन इसमें जो है डीयू के स्टेट कोटा की अगर बात कर लें तो डीयू का स्टेट कोटा का जो कैटेगरी मार्क्स और रैंक ये रहा था।
काफ़ी हाई जाता है। 637 में जनरल और E W S six one four, O B C six hundred, okay, <clears throat> यानी कि 5000 रैंक पर जो है जनरल कैटेगरी में डी यू की स्टेट कॉलेजेस मिल रहे
जी जी जी। और आईपीयू की बात करें सर सेम वही 85% स्टेट कोटा में अगर दिल्ली में तो आईपीयू के लिए कट ऑफ ये रही थी सर।
हैं। सिक्स सिक्स फोर और five thousand twenty one rank. Okay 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 प्यारे बच्चों सारी स्टैटिस्टिक्स ध्यान से देख लें, काम आएगी आपके। और ये पीडी नीचे आपको लिंक भी दिया गया उसमें मिल जाएगी।
और गुजरात का सर, गुजरात का बच्चों यहाँ पर 15% ऑल इंडिया कोटा आप देख सकते हैं।
सिक्स थर्टी मार्क्स पे जनरल में लास्ट मिला था कॉलेज 8500 के आसपास रैंक पर। तो इस बार आप आइडिया लगा सकते हैं अराउंड 9000 9500 रैंक के आसपास पर आपको ऑल इंडिया कैटेगरी में मिल सकता है अगर आप जनरल कैटेगरी में आते हैं। उसी हिसाब से आप एस सी एस टी देख सकते हैं, इसमें भी थोड़ा रैंक का वेरिएशन होगा, थोड़ी अपर रैंक पर भी जाके कॉलेज मिल जाएगा। और 85 परसेंट यहाँ पर सर जो है स्टेट कोटा की अगर बात करें यहाँ पर तो 583 पे ओपन कैटेगरी में जनरल कैटेगरी में कॉलेज 28,722 रैंक पर मिल गया था। इस बार 30,000 के आसपास की पॉसिबिलिटी है कि जनरल में कॉलेज मिल जाएगा 30,000 पे। फिर महाराष्ट्र की सर बात करें,
महाराष्ट्र पर आते हैं जी, महाराष्ट्र कट ऑफ पंद्रह परसेंट ऑल इंडिया की बात करें जी सर, 612 जनरल और 14,514 रैंक पर।
जी सर जनरल बिल्कुल सर,
ओके, और एससी के लिए 516 और एसटी के लिए 499, यानी कि 87,608 रैंक पर एसटी के भी खाता खुल गया है। बहुत बढ़िया सर। चलते हैं अब इसके लिए इसके स्टेट कोटा की तरफ।
स्टेट कोटा सर बिल्कुल स्टेट कोटा देख सकते हैं यहाँ पे बच्चे कि
ओके, बहुत सारी कैटेगरी है इसमें, वुमेन शायद अलग दिया गया, ओपन W, ओके ओपन डब्ल्यू और ओपन जी 571 इतना रैंक आ रहा है, 566, 568, 566, 529, अलग अलग कैटेगरी में प्यारे बच्चों आपको मार्क्स दिखाई दे रहे हैं स्टेट कोटा के महाराष्ट्र के, और ये है उनकी रैंक का एनालिसिस।
जी वुमेन कैटेगरी जी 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 बिल्कुल
प्यारे बच्चों कमेंट सेक्शन में कमेंट लिखिए, आपके जो भी डाउट है हमारे एक्सपर्ट से पूछिए, आपको जल्द से जल्दी उसका जवाब मिलेगा। और आपकी जो भी मन में दुविधाएं चल रही हैं आपके आपके पेरेंट्स की, उन सब का प्यारे बच्चों आपको समय रहते सॉल्यूशन प्राप्त होगा। NEET 85% स्टेट कोटा में आपने और ज़्यादा इसको थोड़ा सा इलेबोरेट कर दिया है,
जी सर, इसमें और कैटेगरीज भी अपन ने इंक्लूड कर दी हैं जो भी कैटेगरीज होती है महाराष्ट्र में। एक्चुअली कुछ कैटेगरीज ऐसी हैं जो केवल महाराष्ट्र स्टेट के लिए ही है, बाकी स्टेट में नहीं है कोटा, तो वो भी अपन ने इसमें यहाँ यहाँ पर इंक्लूड कर दी है।
ये तो सबको पता है कौन सी कैटेगरीज होती हैं।
जी जी।
<laughs> चलिए, स्टेट कोटा में बहुत सारी कैटेगरीज बनाई जाती हैं।
और सर बिहार का सर, आ,
बिहार 617, हाँ भाई, और 12,913 यानी कि 12,913 रैंक पर क्लोजिंग है। ओके, और इधर एससी और इधर आपका एसटी हुआ, ये आपका ऑल इंडिया कोटा की बात।
ये ऑल इंडिया कोटा है बिल्कुल। तो बिहार वाले भी ऑल इंडिया में सर थर्ड फोर्टीन थाउजेंड के आसपास तक उम्मीद कर सकते हैं। जनरल कैटेगरी में एससी में इसी तरह से सेवेंटी टू थाउजेंड के अप्रॉक्स और एसटी में अगर बात करें तो नाइन्टी थाउजेंड के आसपास तक इस बार ऑल इंडिया कोटा में सीट मिल सकती है।
हाँ, इस बार पाँच से नंबर दस नंबर का वेरिएशन और उधर हज़ार से हज़ार से बारह सौ रैंक का डिफरेंस आ सकता है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी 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 बिल्कुल बिल्कुल जी जी।
फिर इसके बाद बात करते हैं स्टेट कोटा में जनरल के लिए 610 नंबर 610, B C 603, W S 598, E B C 587, S C 456, 486 और ये रही रैंक्स, यानी कि 15,282।
बिहार की स्टेट कोटा,
ओके प्यारे बच्चों, नोट करते रहिए, काम की चीज़ें हैं, सारी इन्फॉर्मेशन स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग।
राजस्थान सर, इसके बाद आते हैं राजस्थान पे।
आइए राजस्थान की बात करते हैं। ओहो, जनरल कैटेगरी 623 नंबर,
623 नंबर 10,685 रैंक पे क्लोज हो गया था sir, all India Quota.
85 rank. Okay okay.
और एससी जो है 60,200 के आसपास और एसटी जो है 73,245।
और इसमें अगर चर्चा करें सर स्टेट कोटा की, तो स्टेट कोटा में पता लग रहा है जनरल कैटेगरी में 617, ई डब्ल्यू एस 611, ओ बी सी 614, एम बी सी 601, एस सी 507 और एस टी 487।
तो 617 मार्क्स पे क्लोज हुआ था
ये हैं प्यारे बच्चों मार्क्स, और इन मार्क्स के आधार पर आप देख सकते हैं राजस्थान का जो 85% स्टेट कोटा है वो कैसे चल रहा होगा। और अब आगे aiims की बात करते हैं, aiims की बात करते हैं, बड़ी इंतजार हो रही थी आप लोगों को।
aiims का सर।
जी साहब,
तो aiims का सर ये तो अपन लास्ट ईयर का बच्चों को एक बार बता रहे हैं कि लास्ट ईयर के हिसाब से बच्चे एनालाइज कर सकते हैं, और फिर जो हमारी टीम ने एनालाइज किया है पूरा कि इस साल किसके कितने मार्क्स आएंगे, तो कौन सा aiims जो है वो श्योर शॉट मिल सकता है आपको और आप निश्चिंत होकर बैठ सकते हैं, उसकी भी अपन बात करेंगे। तो यहाँ पर तो लास्ट ईयर का सर aiims दिल्ली राउंड 1 में ही क्लोज हो गया था, 53 रैंक पे क्लोज हो गया था aiims दिल्ली। तो इसी, इसी तरह से बाकी के aiims है सर जो कि राउंड 1, राउंड 2, राउंड 3 दिया हुआ है। और यहाँ पर बच्चों को स्ट्रे वैकेंसी राउंड जो aiims पटना में एक और राउंड हुआ था, थर्ड राउंड के बाद भी aiims पटना की अगर बात करें तो स्ट्रे वैकेंसी राउंड भी हुआ था, वहाँ तक पहुँचते पहुँचते 3460 तक सीट मिल गई थी, इस रैंक तक बच्चों को सीट मिल गई थी। बाकी जगह राउंड 1, राउंड 2, राउंड 3 ही हुए थे। तो ये सारे aiims हैं जो कि फंक्शनल aiims हैं, और उन aiims में आपको कितने रैंक तक कॉलेज अभी भी आप, अ, जो है आइडिया लगा सकते हैं उससे कि कौन से राउंड में कौन सा कॉलेज आपको aiims में मिल सकता है अगर आप aiims में इंटरेस्टेड हैं तो। ये फर्दर कुछ aiims।
aiims बीबी नगर, बीबी नगर ये aiims है भाई, बीबी नगर तेलंगाना, <laughs> रायबरेली उत्तर प्रदेश।
जी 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 जी
आ, तो प्यारे बच्चों देख रहे हैं आप राउंड 1 2 3 तीनों की प्रॉपर एनालिसिस आपके सामने है। चेक करें, इसको मिलान करें और अपने हिसाब से इसको सजाएं और प्रॉपर मैच करें और अंदाज़ा लगाएं कि आपकी किस्मत कहाँ पे खुलने वाली है।
और इसके बाद सर हम लेकर आए हैं aiims का एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है, इस साल आपके कितने मार्क्स हैं, मार्क्स के अकॉर्डिंग लेकर आए हैं, तो उस मार्क्स पे आप निश्चिंत हो सकते हैं कि आपको ये aiims मिल ही जाएगा। ये काफ़ी एनालाइज करके सर अपन ने बनाया हुआ है।
ये प्यारे बच्चों टेंटेटिव आइडिया है, इसके आसपास हमारी पूरी पूरी उम्मीद है कि आपको चीज़ें मिलने वाली हैं। तो आइए ज़रा फटाफट से देखते हैं इस एनालिसिस को जो 2022 के लिए है। किसके लिए? 2022 के लिए एक अंदाज़ा हम आपको बता रहे हैं, और हमें ऐसा लगता है कि जो हमारा अनुभव है, जो विश्लेषण है, वो कहीं ना कहीं ये चीज़ों को सत्य करेगा और इसके अनुसार हो सकता है आपका अंदाज़ा मैच करेगा। जी शोभित सर, चलते हैं।
जी जी बिल्कुल सर। aiims दिल्ली के लिए सर अगर 705 प्लस मार्क्स हैं तो आप निश्चिंत हो सकते हैं कि 90% चांसेस हैं, 99% कह सकते हैं सर कि aiims दिल्ली मिल जाएगा जनरल कैटेगरी में। इसी तरह से E W S, O B C, S C, S T category के भी मार्क्स दिए हुए हैं। अगर आपके पास इतने मार्क्स हैं तो आप आराम से इस aiims के लिए जो है ट्राई कर सकते हैं। इसी तरह से aiims भुवनेश्वर, कुछ मेजर aiims ही लिए हैं सर अपन ने यहाँ पर, aiims भुवनेश्वर, भोपाल, जोधपुर, ऋषिकेश, पटना, कल्याणी, गोरखपुर। तो यहाँ पर जो है आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं कि आपको अगर aiims में ही इंटरेस्टेड हैं आप, तो कौन सा aiims जो है आपके लिए आप फिल कर सकते हैं, आप काउंसलिंग में जो चॉइस फिलिंग होगी और कौन सा aiims आपको मिल जाएगा।
सिक्स एटी प्लस पे भुवनेश्वर और सिक्स एटी एट पर भोपाल और जोधपुर सिक्स एटी फाइव पर और aiims ऋषिकेश सिक्स एटी प्लस पर, जनरल कैटेगरी की अगर हम बात करें
जी जनरल कैटेगरी सर, बिल्कुल।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। बाकी आपने बताया था इसमें राउंड तीन होते हैं, round one, round two, round three.
जी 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 जी। तो ये लास्ट राउंड तक का अपन ने बताया कि अगर आपके 705 मार्क्स प्लस हैं तो दिल्ली aiims आपको लास्ट राउंड तक मिल जाएगा।
Okay,
हालांकि दिल्ली aiims फर्स्ट राउंड पे ही खत्म हो जाता है कई बार तो, लेकिन जैसे भुवनेश्वर है 680 प्लस, तो आपको अगर लास्ट राउंड तक 680 प्लस अगर आपके मार्क्स हैं तो लास्ट राउंड तक आपको भुवनेश्वर मिलने के पूरे पूरे चांसेस हैं।
बहुत बढ़िया सर, 2022 का विश्लेषण है।
और सर अब आते हैं 2022 के कौन सी स्टेट में कौन सा कॉलेज बच्चों को मिल सकता है और काउंसलिंग के दौरान उनको कौन सा कॉलेज भरना चाहिए उनके मार्क्स के अकॉर्डिंग, उनकी रैंक के अकॉर्डिंग। तो इसकी भी अपन Statewise बात करते हैं। तो यहाँ पर गवर्नमेंट medical colleges बिहार में अगर अपन देखें सर, ये बिहार का पूरा जो है डेटा है। यहाँ पर कुछ कॉलेजेस हैं। जनरल में एक्सपेक्टेड क्लोजिंग रैंक है जो कि प्रीवियस ईयर के ट्रेंड्स को देख के बनाई गई है। प्रीवियस ईयर के ट्रेंड्स प्लस जो अभी सीट्स इंक्रीज हो गई हैं, कॉलेजेस इंक्रीज हुए हैं, उनको पूरा एनालाइज करके और एक एक्सपेक्टेड टेंटेटिव क्लोजिंग रैंक बनाई गई है कि आपको किस रैंक पर कौन सा कॉलेज मिलने की इस 2022 में पूरी पूरी उम्मीद है।
जैसे इसमें जनरल कैटेगरी एट सेवन डबल ज़ीरो और आपकी Patna medical college, Patna medical college.
Patna medical college, Patna medical
Okay okay okay. और सर ये ऑल इंडिया है ही
नहीं, state quota sir, last state, जी जी जी।
state quota की बात कर रहे हैं। ओके ओके। तो ये आपका one zero four five eight, one zero one three zero two five, ये प्यारे बच्चों आपकी रैंक्स दिए गई हैं और कैटेगरी वाइज प्लीज़ इनका अच्छे से मिलान कर लें और जो जो आपके काम के कॉलेजेस हैं उनको मार्क कर लें वहाँ तक और अंदाज़ा लगाएं कि हाँ यार ये तो मेरा पक्की सीट होने वाली है बस। चलें सर बढ़िया, ये बिहार की बात थी। अब इसके बात करते हैं गुजरात पर।
अब आते हैं गुजरात,
गुजरात में प्यारे बच्चों ये आप सर की जो एनालिसिस है वो देख रहे हैं इस बार, ये sixty one thousand seven eight zero.
780 all India rank है। इस रैंक पे जो है Ahmedabad municipal corporation medical college मिल सकता है।
हाँ ये अपन ने कोई ऊपर नीचे नहीं किए, रैंडम चूज़ किए हैं, इसका ये मतलब नहीं कि ये रैंकिंग वाइज कॉलेजेस हैं, ऐसा नहीं है। जैसे बीजे medical college अहमदाबाद का,
अब बीजे सर बहुत शानदार कॉलेज अहमदाबाद, जो भी गुजराती हैं उनका ये सपना होता है बीजे medical college में पढ़ने का। तो बीजे medical college में अगर आपकी 5733 ये ऑल इंडिया रैंक है तो आपको बीजे medical college जो है आपको मिल सकता है, अगर इसके नीचे अंडर रैंक है आपकी तो।
government medical college Surat, MP Shah medical college Jamnagar, medical college Vadodara और बहुत सारे कॉलेजेस जो भी आपके हैं उनके सारे अंदाजे प्यारे बच्चे यहाँ पर दिखाए गए हैं। और ये आपका एससी और एसटी कैटेगरी के बारे में भी पूरा पूरा विश्लेषण दिया गया है।
इसके बाद आते हैं सर एमपी मध्य प्रदेश पर
Madhya Pradesh general category Atal Bihari Vajpayee medical college Vidisha चौबीस हज़ार आठ सौ चौदह। तो प्यारे बच्चों देख रहे हैं आप सारा का सारा एनालिसिस है, डेटा वाइज आप तो कॉलेज चेक करो, उसके बाद रैंक का मिलान करना आपका काम हो जाएगा। रैंक से कॉलेज क्या देखना है यार, पहले कॉलेज देखो फिर रैंक मिला लेना, मिल ही जाएगा। <laughs> बहुत बढ़िया साहब, S C S T O B C तीनों कैटेगरी में। फिर महाराष्ट्र पे आते हैं।
और ये महाराष्ट्र।
महाराष्ट्र में 19,522 पर doctor Shankar Rao Chavan government medical college Nanded, doctor V M medical college Solapur बारह हज़ार, जी एम सी औरंगाबाद नौ हज़ार छः सौ और गवर्नमेंट medical college अकोला अट्ठारह हज़ार आठ सौ पचास और इस तरह से बहुत सारा डेटा सारे के सारे कॉलेजेस का।
आगे चलते हैं सर राजस्थान।
राजस्थान की बात करते हैं, एसएन medical college जोधपुर, फिर एसएमएस जयपुर, ये सपना है भाई, है ना, चार हज़ार दो सौ पच्चीस और एसएमएस जयपुर इस बार एक हज़ार पाँच सौ सैंतीस अंदाज़ा है लमसम की इसके आसपास आपका काम प्यारे बच्चों हो जाएगा।
बिल्कुल
फिर भरतपुर, भीलवाड़ा, पाली, कोटा, चूरू, दुर, है ना, और ये आपका डूंगरपुर और झालावाड़, उदयपुर, ये सब आपको दिए गए हैं। कोटा कॉलेज की बात करें तो आठ हज़ार दो सौ दस के आसपास आप कोटा भी आ सकते हैं।
Uttar Pradesh BRD medical college Gorakhpur नौ हज़ार एक सौ बहत्तर और ये आपका लखनऊ वाला तीन हज़ार सात सौ ग्यारह, अम्बेडकर नगर बारह हज़ार चौरासी और बहुत सारी इंफॉर्मेशन ये गवर्नमेंट medical college सहारनपुर बारह हज़ार पाँच सौ इकतीस पर। तो ये हैं प्यारे बच्चों आपकी एक्सपेक्टेड कॉलेज रैंक्स और क्लोजिंग रैंक, वो भी किसकी सेशन 2022 की, यस Statewise. तो कितना सारा काम किया है आपके लिए, आपको तो बैठ करके अपनी रैंक के हिसाब से अंदाज़ा लगाना है और अंदाज़ा लगा करके आपको अपनी चॉइस फिल करने में इसकी हेल्प लेनी है।
सर आगे छत्तीसगढ़ पे चलते हैं।
जी।
तो छत्तीसगढ़ में ये मेडिकल कॉलेजेस हैं। रायपुर जनरल में 16,902 इस रैंक तक जो है रायपुर कॉलेज मिलने की आपको पॉसिबिलिटी है बिल्कुल कि रायपुर कॉलेज आपको यहाँ पर मिल जाएगा इस रैंक तक। और बाकी के राजनांदगांव, जगदलपुर, रायगढ़ और बिलासपुर। तो आप देख सकते हैं अपनी रैंकिंग के अकॉर्डिंग। और वहाँ एस सी एस टी भी दिया हुआ है, तो एस सी एस टी कैटेगरी में अगर कोई आते हैं तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आप एनालिसिस कर सकते हैं, प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि कौन सा कॉलेज आपको काउंसलिंग में फिल करना है। लेकिन ये स्टेट कोटा के लिए ध्यान रखिएगा बच्चों कि स्टेट कोटा की काउंसलिंग में आपको कहाँ तक कॉलेज मिल सकता है।
झारखंड में ये जो जमशेदपुर का कॉलेज है दैट इज़ 18,400 और ये पाटलिपुत्र medical college धनबाद उन्नीस हज़ार, मणिपाल टाटा medical college जमशेदपुर छब्बीस हज़ार और Rajendra institute of medical science Ranchi बारह हज़ार पाँच सौ और साथ ही वही कैटेगरी रैंक यहाँ पर आपको दी गई है।
जी बिल्कुल सर,
तो ये हैं कुछ इस तरह के प्यारे बच्चों एनालिसिस, कुछ स्टेट जो स्टैटिस्टिक्स आपको यहाँ पे बताई गई है। आप प्लीज़ इसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है उसको ज़रूर डाउनलोड करें और जितने इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है उस इन्फॉर्मेशन से ज़्यादा से ज़्यादा प्यारे बच्चों लाभ उठाएं। तो आशा करते हैं आपको एपिसोड पसंद आया होगा और इस इंफॉर्मेटिव एपिसोड की हेल्प लेकर के अपने जो ड्रीम कॉलेज की फीलिंग का जो सपना है उसको प्यारे बच्चों आप पूरा करें। बहुत बहुत शुभकामनाएं। मैं अपनी टीम के साथ आप सभी का आभार व्यक्त करता हूं। जुड़े रहिए मोशन के NEET चैनल से और इसी तरह हम सब लोग अभी आते रहेंगे और ये काउंसलिंग का सेशन ऐसे ही चलता रहेगा। होती है मुलाकात अगले सेशन में AFMC के बारे में बात करने के लिए।
बिल्कुल सर जी जी thank you sir, thank you, thank you, all the best.
चलिए, धन्यवाद डॉक्टर शोभित पटेल, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।